तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चावल के मूल्यों पर kilogram का छोटा इकाई gram ka hisab karna सीखेंगे। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि kilogram और ग्राम का यूज हमारे लाइफ में हमेशा होता रहता है। जब भी हम मार्केट जाते हैं, कोई भी वस्तु खरीदते हैं, जैसे राशन का सामान, चावल, गेहूं, आटा कुछ भी हो गया, जैसे सब्जी में बोले तो कोई भी हरी सब्जी या कुछ भी हो गया, तो वो जो होता है हमको kilogram के वजन से दिया जाता है। और kilogram का छोटा इकाई यानी छोटा यूनिट जो है ना ग्राम है, यानी kilogram से छोटा आएंगे ना तो हमारा ग्राम ही आएगा। और इस वीडियो में हम gram ka hisab karna सीखेंगे काफ़ी आसान तरीका से, और साथ ही साथ पैसों का भी हिसाब करना सीखेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल साबित होगा। तो देखिए हमारा क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है, तो हमारा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है यदि चावल नब्बे रुपये प्रति kilogram है। देखिए यहाँ पर लिखा गया है प्रति kilogram, तो देखिए प्रति का मतलब होता है प्रत्येक और kilogram का होता है यानी kilogram. तो देखिए प्रति का मतलब होता है प्रत्येक, यानी प्रत्येक kilogram यानी हर एक kilogram. प्रत्येक का मतलब होता है प्रत्येक और प्रत्येक का मतलब होता है एक kilogram, यानी हर एक kilogram का जो मूल्य है ना नब्बे रुपये है। तो दो सौ gram ka mulya ज्ञात करें। देखिए नब्बे रुपये प्रति kilogram है यानी एक kilogram का मूल्य है नब्बे रुपये, तो दो सौ gram ka mulya क्या होगा यह आपको ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करेंगे, तो बड़ी आसान है। देखिए करना क्या होगा आपको, सबसे पहले यह लिखना होगा कि जो क्वेश्चन में सबसे पहले दिया होगा ना उसको सबसे पहले लिखेंगे। तो यहाँ पर लिखा गया है नब्बे रुपये प्रति kilogram यानी एक kilogram, तो लिखेंगे यहाँ पर एक के जी। ये के जी हमने क्यों लिखा, क्योंकि के से होता है किलो और जी से होता है ग्राम, यानी एक kilogram का जो मूल्य है नब्बे रुपये दिया गया है क्वेश्चन में। यहाँ पर हम लिखेंगे नब्बे रुपये है तो रुपये का सिंबल यहाँ पर लगा देंगे। अब देखिए यहाँ पर एक kilogram का मूल्य हो गया नब्बे रुपये। अब हमको दो सौ gram ka mulya ज्ञात करना है, तो यह कैसे ज्ञात करेंगे, तो बड़ी आसान है। देखिए आपको पता होगा या नहीं पता है तो याद कर लीजिए, एक kilogram में आपका एक हज़ार ग्राम होता है, एक kilogram के बराबर होता है एक हज़ार ग्राम। अब देखिए एक kilogram का मूल्य नब्बे रुपये है ना, तो एक हज़ार ग्राम का भी मूल्य आपका नब्बे रुपये ही होगा, समझ रहे हैं ना। यानी जो एक kilogram है एक हज़ार ग्राम के बराबर है, या जो नब्बे रुपये है ना ये भी नब्बे रुपये के बराबर है। देखिए मैंने रुपये को रुपये में ही रहने दिया है और यहाँ पर kilogram को ग्राम में कन्वर्ट कर दिया है, समझ रहे हैं ना। अब देखिए हमको दो सौ gram ka mulya निकालना है ना, तो आपको यहाँ से करना क्या होगा, यहाँ से आपको ये वाला एक जीरो कम करना होगा, जिससे आपका सौ gram ka mulya निकल जाएगा। और अगर सौ gram ka mulya निकल जाता है ना तो 200 ग्राम का मूल्य निकालना काफ़ी आसान हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर 100 ग्राम का मूल्य निकालते हैं। तो देखिए बराबर के लेफ्ट में ये वाला एक जीरो हम कम कर देते हैं। अब देखिए बराबर के राइट में भी यहाँ पर एक जीरो दिख रहा है, तो जब बराबर के लेफ्ट में एक जीरो कम करेंगे तो इसका इफेक्ट जो है ना बराबर के राइट में भी एक जीरो कम हो जाएगा, यानी एक जीरो से एक जीरो कट गया। चूँकि बराबर मतलब है बटा, और बटा में संख्या कटता है तो बराबर में भी कटेगा, तो एक जीरो से एक जीरो हमारा कैंसिल हो गया। अब देखिए हमारा सौ ग्राम का जो मूल्य हो गया ना, हमारा सौ ग्राम का मूल्य यहाँ पर नौ रुपये निकल कर आ चुका है। और हमको इस क्वेश्चन में 200 ग्राम का मूल्य निकालना है, तो यह कैसे निकालेंगे, तो बड़ी आसान है। देखिए करना क्या होगा, बराबर के लेफ्ट साइड और बराबर के राइट साइड दोनों तरफ सिर्फ आपको दो से यानी टू से गुना करना होगा और आपका 200 ग्राम का मूल्य निकल जाएगा। तो यहाँ पर है 100 ग्राम, तो लिखेंगे 100 गुने दो और ग्राम है तो ग्राम, यहाँ पर है नौ रुपये तो लिखेंगे नौ गुने दो और रुपये है तो रुपये। अब देखिए जब 100 का गुना करेंगे दो में तो यहाँ पर हो जाएगा आपका 200 ग्राम, और 9 का गुना करेंगे दो में तो नौ दूने के हो जाएगा आठ, आपका अठारह रुपये। यानी 200 ग्राम का जो मूल्य होगा ना यहाँ पर अठारह रुपये होगा और यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। तो दोस्तों देख सकते हैं कितने आसान तरीका से हमारा 200 ग्राम का मूल्य निकल गया। और इसी तरीका से आप 400 ग्राम 500 ग्राम का मूल्य निकाल सकते हैं। देखिए अगर 400 ग्राम का मूल्य निकालना तो करना क्या होगा, जहाँ पर 100 ग्राम का मूल्य नौ रुपये है ना, यहीं पर बराबर के लेफ्ट और बराबर के राइट दोनों तरफ सिर्फ आपको 4 से गुना करना होगा और आपका यहाँ पर 400 ग्राम का मूल्य निकल जाएगा। अगर 500 ग्राम का मूल्य निकालना है तो दोनों तरफ आपको 5 से गुना करना पड़ेगा, सिर्फ 5 से, और आपका 500 ग्राम का मूल्य निकल जाएगा। और इसी तरीके से आप कितना हो 100 ग्राम का मूल्य बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो के माध्यम से आपने gram ka hisab karna सीख लिया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि अगले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिले और आपकी जो इस टाइप के क्वेश्चन की तैयारी है या किसी भी प्रकार की मैथ की क्वेश्चन की तैयारी है हमेशा चलती रहेगी और आपका मैथ काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगा।